तो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के लिए फ्यूचर में अपकमिंग वैकेंसीज के बारे में बात करने वाला हूँ, upcoming teaching Vacancies के बारे में बात करने वाले हैं। जो भी टीचर की वैकेंसीज आने वाली हैं, तो अगर आप टीचर बनना चाहते हैं और अगर आप टीचर की तैयारी कर रहे हैं, टीचिंग की तैयारी कर रहे हैं, आपने बीएड या डीएलएड कर रखा है, तो वैकेंसी के लिहाज से आपकी ये वीडियो बहुत कारगर होने वाली है। तो बने रहिएगा वीडियो में, क्योंकि मैं एक एक डिटेल आपको बताने वाला हूँ फ्यूचर में कि आपको कौन-कौन सी वैकेंसीज देखने को मिलेगी, आपको क्या-क्या तैयारी करना है। तो सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा दोस्तों कि बी रेडी, यानी कि एकदम पूरी तरीके से आप तैयार रहिए, जिससे कि जब भी वैकेंसी आए बस आपको रिवीजन करना हो। तो इस वीडियो में हम पूरा डिटेल देखेंगे कि आने वाली वैकेंसीज कौन-कौन सी हैं, कौन-कौन सी वैकेंसीज जो हैं वो आपको 2024 और 25 में देखने को मिलेगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो वैकेंसी का चांस बन रहा है वो बन रहा है आपके dssb का। तो हाल फिलहाल में जैसा कि आप लोगों ने देखा कि dssb ने आपके कैलेंडर जारी किया है, जिसमें आपके शिक्षक भर्ती से संबंधित कोई जानकारी नहीं है। स्पेशली अगर बात करें तो मोस्टली स्टूडेंट्स पीआरटी का वेट कर रहे हैं, जिसके रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन इस कैलेंडर में नहीं दिया गया है। क्यों नहीं दिया गया है? क्योंकि अभी शासन के स्तर पर इसकी जो वैकेंसी है उसको हरी झंडी नहीं मिली है। इसमें दो डिपार्टमेंट होते हैं, dssb PRT की बात करें तो दो डिपार्टमेंट इसका एग्जाम कराते हैं, एक होता है एमसीडी और एक होता है डीओई। तो अगर बात करें डीओई ने अपने वैकेंसीज रिलीज़ कर दिए हैं, वो लगभग 1000 उन्होंने बताया है, 1000 समथिंग, और एमसीडी ने अभी नहीं रिलीज़ किए हैं। अब इसमें क्या होता है कि कुछ डिपार्टमेंट जो हैं वो आपकी केंद्र सरकार देखती है, कुछ, कुछ डिपार्टमेंट राज्य सरकार, लेकिन अभी उसमें स्टेट और सेंट्रल में काफ़ी जद्दोजहद चल रहा है, जिसकी वजह से इसमें डिले देखने को मिल रहा है। बट जल्द ही ऐसा मानना है, क्योंकि dssb PRT की वैकेंसी है काफ़ी वर्ष हो चुके हैं, कम से कम 2 से 3 वर्ष होने को हैं। तो अगर देखा जाए काफ़ी सारी वैकेंसीज खाली हैं और उनको फिल करने की भी ज़रूरत है, तो वहाँ पर जद्दोजहद जारी है। जैसे ही, जैसे ही हरी झंडी मिलती है तुरंत इसकी वैकेंसी रिलीज कर दी जाएगी। लेकिन इतना तो तय है कि अगर 2024 में नहीं आया, तैयारी पूरी रखिए आप, क्योंकि अगर आ गया तो मिस हो जाएगा ना, नहीं आया तो होली, होली 2025 तक आपको ये डेफिनेटली देखने को मिलेगा 110%, क्योंकि वैकेंसीज वहाँ पे सीटें बहुत खाली हैं पीआरटी की, तो पीआरटी की वैकेंसी लाना बहुत ज़रूरी है वहाँ पर।
तो पहला आपका जो हो गया वैकेंसी वो है dsssb। जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी को छोड़े नहीं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें फाइट करते हैं और कट ऑफ इसका काफ़ी हाई जाता है। तो अगर आप अच्छी मेहनत अच्छे डायरेक्शन में करेंगे तभी आपको इसमें सफलता मिलेगी। उसके अलावा अगली वैकेंसी की बात करें जो कि आनी है आपकी, वो है B P S C tier 4.0 and three point five point O. Three point O का एग्ज़ाम हाल फिलहाल में हुआ। और अगर बात करें अपकमिंग वैकेंसीज की बी पी एस सी में, तो लगभग 1.5 लाख या पौने दो लाख वैकेंसीज जो हैं वो अभी अनाउंस हुई हैं हाल फिलहाल में, जो कि आनी है। तो आप बीपीएससी के लिए, बिहार के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं बिहार के एग्ज़ाम के लिए या फिर टीचिंग एग्ज़ाम्स की, तो बिहार का एग्ज़ाम आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकता है, क्योंकि इसमें वैकेंसीज भर भर के आपको मिलेगा। तो अपनी तैयारी एकदम जारी रखिए और तैयारी को अपने फुल कर लीजिए, जिससे कि जब भी वैकेंसी आए तो आपको सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना रहे। और अगर अगली वैकेंसी के बारे में बात करें तो kvs, हाल ही में कुछ दिनों पहले ये चर्चा तेज हो चुका था कि kvs की वैकेंसी भी आनी है, क्योंकि वैकेंसी का ही रीज़न रहा है कि सरकार को इस बार काफ़ी हार झेलना पड़ा, तो इसका मेन मुद्दा तो वैकेंसी ही रहा है। अगर बात करें kvs की, तो पिछले साल kvs का एग्ज़ाम वगैरह जो भी हुआ और उसके बाद अभी भी फ़िलहाल kvs के बारे में कहा जा सकता है कि इसकी वैकेंसी 2024 में तो नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन 2025 में देखने को पूरी पूरी संभावना है कि kvs की वैकेंसी मिलेगी ही मिलेगी। अगर बात करें झारखंड, तो अभी आप लोगों ने फॉर्म देख ही लिया होगा, वीडियो भी हमने बनाया था। झारखंड टेट, झारखंड ने टेट एग्ज़ाम रिलीज किया है अपना, और वहाँ की खासियत यह है कि टेट के बाद सुपर टेट होता है, यानी कि शिक्षक भर्ती आपकी आती ही आती है। तो टेट का एग्ज़ाम फॉर्म भराया जा चुका है, अगले दूसरे महीने में आपका इसका एग्ज़ाम भी है और उसके बाद आपका शिक्षक भर्ती आना तय है। तो अगर आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो जहां भी अभी वैकेंसी मिले मुंह उठा के पहुंच जाइए, ठीक है। तो अगर हम बात करें झारखंड की, तो यहाँ पर भी वैकेंसी आने की पूरी पूरी संभावना है। लगभग छब्बीस हज़ार माने तो छब्बीस हज़ार वैकेंसी यहाँ पर आनी है, पीआरटी और जूनियर मिला करके। वही हाल आपके उत्तराखंड शिक्षक भर्ती का है। उत्तराखंड में भी आपको टेट का एग्ज़ाम रिलीज हुआ है और अगर आप सी टेट हैं तो आप नहीं फिल करेंगे, लेकिन इतना यहाँ पे तय होता है कि अगर टेट आया तो उसके बाद आपको शिक्षक भर्ती आनी तय रहती है। तो यहाँ भी आप अपनी तैयारी कंप्लीट रखेंगे, यहाँ भी आपको जाने का एकदम से अच्छा मौका है। और अगर बात करें तो पहले अभी हम सातवें नंबर की बात कर लेते हैं, फिर छठे नंबर की बात करेंगे।
एमपी शिक्षक भर्ती, मैंने इसका पूरा कैलेंडर आपको बता, बता दिया था कि कब इसका कैलेंडर आना है। तो जल्द ही नेक्स्ट मंथ में आपको एमपी टेट देखने को मिलेगा और इस बार से यहाँ पर भी दो राउंड का एग्जाम कराया जाएगा। अगर एमपी टेट हो गया इस वर्ष तो अगले वर्ष होली तक आपको इसका सुपर टेट भी देखने को मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर वैकेंसी थोड़ी सी कम है, लगभग 9000 है जूनियर और प्राइमरी को मिला करके। तो इसमें कट ऑफ हाई जाना तय है, लेकिन आप अगर अपनी तैयारी रखेंगे, तैयारी वाले मेन तैयारी वाले स्टूडेंट सिर्फ एक से दस परसेंट ही होते हैं, तो अगर आप उनमें से हैं तो बेशक आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता। और अगर बात करें अब छठे नंबर की, यूपी सुपर टेट, काफ़ी दिन हो गए, अब आ रहा है, अब आ रहा है, तब आ रहा है, लेकिन सुपर टेट नहीं आया। लेकिन अगर बात करें, अभी महाधरना चल रहा था ट्विटर पे, I hope आप लोगों ने पार्टिसिपेट किया होगा, जिसमें सचिव जी ने पूरे जोशों के साथ बताया है। क्या बताया है हम लोग खुद ही देख लेते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, शिक्षा सेवा चयन आयोग प्रयागराज के हवाले से ये खबर है कि आज के धरना प्रदर्शन में, यानी आज धरना प्रदर्शन हुआ है काफ़ी जोरों शोरों से, आयोग के सचिव जी ने आश्वासन दिया। क्या आश्वासन दिया कि आज शासन स्तर पर बैठक है, जल्द जल्द यानी कि पंद्रह दिनों के अंदर आयोग अपना कैलेंडर जारी करेगा। टीजीटी, पीजीटी, जूनियर, प्राइमरी सब पूरा एग्जाम का कैलेंडर जारी करेगा और जिसमें प्राथमिक शिक्षक भर्ती शामिल होगी। आप सभी घर जाइए, आपको दोबारा आयोग पर प्रदर्शन हेतु नहीं आना पड़ेगा और इस साल भर्ती आना तय है। साथियों, सचिव जी का कहना है कि सरकार इसी मुद्दे पर अपना काम कर रही है। यदि कैलेंडर समय से जारी नहीं होता है तो फिर से घेराव किया जाएगा, ये ऐसा कहना है। लेकिन यहाँ पर ये स्टेटमेंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सचिव जी ने कहा है कि जल्द ही कैलेंडर जारी होगा, तो आप अपनी तैयारी पूर्ण रखिए। और उन्होंने ये भी कहा है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती भी शामिल है इसमें, और इन्होंने ये भी कहा है कि सरकार इसी मुद्दों पर अपना काम कर रही है। तो अब आपकी टेंशन खत्म, तो भर्ती आने की टेंशन खत्म। लेकिन यहाँ पर अब आपको भर्तियाँ ही भर्तियाँ देखने को मिलेगा। अब आपके ऊपर है कि आप कौन सी वैकेंसी ले लेते हैं, ठीक है, या किस वैकेंसी में आप अपना एक सीट कब्जा कर लेते हैं। तो अगर बात करें यूपी सुपर टेट, तो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स सिर्फ यूपी सुपर टेट पे निगाह गड़ाए हुए हैं। जो भी एग्जाम्स हों, जहां भी एग्जाम या भर्ती निकले, बस मुंह उठा के पहुंच जाइए, एग्जाम दीजिए। जब तक आपके अपने स्टेट में नहीं आता है तब तक कहीं पर भी आप सेटल हो जाइए। जब अपने स्टेट में आए तो फिर वापस एग्जाम दे के आ जाइए, ठीक है। आशा करता हूं आप लोग की आंखें लगभग खुल गई होंगी कि कौन-कौन से एग्जाम आने हैं और अभी आपको किस एग्जाम की कैसे तैयारी करनी चाहिए। तो अगर आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो लगभग सिलेबस एक ही जैसे होते हैं, थोड़ा सा लिटिल डिफरेंस होता है, तो उतना आप कवर कर ले जाएंगे। ठीक है, आशा करता हूं अब आप अपनी तैयारी एकदम जोरों शोरों से लगाएंगे, जिससे कि इसमें से किसी न किसी एग्जाम में आप अपनी एक सीट कब्जा कर लेंगे। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करेंगे और अगले वीडियो के लिए जिससे नोटिफिकेशन मिल जाए तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लेंगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you and take care, जय हिंद।